नमस्ते, welcome back to my channel. इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही सुंदर सी स्लीव की Design का ट्यूटोरियल। इसके लिए हमने इस तरह से स्लीव को कट किया हुआ है और हमारी स्लीव की लेंथ है 21 एंड हाफ इंच। इस तरह से यहाँ पर हमने स्लीव की विड्थ को कट नहीं किया है, यहाँ यानी कि हमारी जो विड्थ है स्लीव की चौड़ाई वो हमने कट नहीं किया है, वो स्ट्रेट ही रखा है कपड़े को। और इस तरह से यहाँ पर हमें एक गोल्डन स्ट्रिप लेनी है। ये 1.25 इंच की चौड़ी है और जितनी हमारी यहाँ पर स्लीव है, स्लीव का नीचे का हिस्सा है वहाँ पर उतना लेना है। ये रॉन्ग साइड में हम इसे फोल्ड करके इस तरह से यहाँ पर स्टिच करेंगे। इसका फोल्डेड भाग अंदर की साइड है और ये खुला भाग इस तरह से स्लीव के किनारे के ऊपर रहेगा। यहाँ पर हमें ये फोल्ड करके यहाँ पर स्टिच लेने के बाद एक जिगजैग की स्टिच लेनी है। अगर आपकी मशीन में वो फीचर है तो यहाँ पर आप एक जिगजैग की स्टिच लीजिए। जिगजैग की स्टिच लेने के बाद इसे टर्न करके इसे राइट साइड में इस तरह से टर्न करेंगे और इसके ऊपर एक टॉप की स्टिच देनी है। इस तरह ये फोल्डेड हिस्सा स्ट्रिप का बाहर आ जाएगा और जो सिलाई का मार्जिन है वो अंदर की ओर रहेगा। इसके ऊपर अब एक टॉप की स्टिच दे देते हैं ताकि यहाँ पर बैठ जाए। टॉप की स्टिच लेने के बाद ये राइट साइड रहेगा इसका और रॉन्ग साइड में ये अच्छे से बैठ गया है। इसके ऊपर हमें टक्स लेने हैं। टक्स लेंगे पर यहाँ हम ये पोटली बटन यूज़ करेंगे इस Design के लिए, तो इसी कलर का थ्रेड हमें लेना है। जो हम टक्स लेंगे वहाँ पर सिलाई लेने के लिए वही कलर का थ्रेड लेना है, बॉबिन में भी और ऊपर से भी नीडल में। और इस तरह यहाँ पर इसको फोल्ड करके यहाँ पर हम सिलाई लेंगे। एग्जैक्ट थोड़ा थोड़ा हमें ये फुट जितना, फुट की एक सिंगल फुट का आधा हिस्सा इतना हमें ये टक्स लेना है। अभी देखिए ये हमने यहाँ पर ये टक्स ले लिया है। ये कलर इस फैब्रिक का नहीं है, जो हम यहाँ पर पोटली बटन्स लेंगे उसी कलर का धागा हमें यूज़ करना है। और इस तरह से आगे से आगे हमें पांच टक्स लेने हैं।
इस तरह से हमने ये दो टक्स लिए हैं और ये कलर धागे का अलग है। इसके आगे हम तीन टक्स और लेंगे। यहाँ पर मैंने ये तीन टक्स और ले लिए हैं, टोटल पाँच टक्स हो गए हैं हमारे। और इसके बाद में एक स्ट्रिप लेनी है गोल्डन कलर की यही, और ये हमने लगभग वन इंच की ली है। इसको फोल्ड करके इस तरह से टक के पास में ही प्लेस करना है और जो फोल्डेड भाग है वो टक्स की ओर है। और यहाँ पर जितना हमें बाहर की ओर ये स्ट्रिप दिखनी चाहिए उतना इसके ऊपर सिलाई लेंगे, यानी कि एक फुट का आधा हिस्सा इस गोल्डन कलर की स्ट्रिप का बाहर की ओर शो होना चाहिए, तो उतनी ही हम यहाँ पर सिलाई लेंगे। इस तरह से ये सिलाई होने के बाद यहाँ पर जो मार्जिन है गोल्डन कलर के स्ट्रिप का वो अंदर दब जाएगा। हम इस स्लीव को टर्न करेंगे, टर्न करेंगे तो ये यहाँ पर सिलाई लेनी है। जो हमने गोल्डन कलर की स्ट्रिप को अटैच करने के लिए सिलाई ली है उसी सिलाई के ऊपर ऊपर सिलाई लेनी है। तो जो फोल्ड हिस्सा रहेगा इस स्लीव का उसमें गोल्डन कलर की स्ट्रिप का सिलाई का जो मार्जिन है वो अंदर की ओर दब जाएगा, फिनिशिंग वाला हिस्सा बाहर रहेगा। इस तरह से ये फिनिशिंग वाली स्ट्रिप ही बाहर है और जो मार्जिन वाली थी वो अंदर की ओर दब गई है। इसके आगे हमें वापस टक्स लेने हैं, जो हमने पहले पांच टक्स लिए हैं उसी तरह से इसके आगे आगे हमें पांच टक्स और लेने हैं। इस तरह से आगे हमें ये पांच टक्स और ले लिए हैं। यहाँ पर ये जो भी टक्स हैं उनको नीचे की साइड में सेट करना है आयरन से। यहाँ अभी ये पांच टक्स होने के बाद जो हमने गोल्डन कलर की स्ट्रिप लगाई है वो ऊपर वापस लगानी है और उसके आगे हमें पांच टक्स और लेने हैं। इस तरह से यहाँ पर मैंने ये स्ट्रिप और पांच टक्स और ले लिए हैं। यहाँ पर तीन ब्लॉक हो गए हैं, तीनों में पांच पांच टक्स हैं और उनके बीच में हमारी गोल्डन कलर की स्ट्रिप है। उसके बाद में यहाँ स्लीव को हमें सेंटराइज करके यहाँ फोल्ड करना है। अभी हम स्लीव की विड्थ मार्क करेंगे जो कि पाँच इंच की है, उसके आगे सिलाई का मार्जिन, फिर एक्स्ट्रा जो कपड़ा है हम उसे कट करेंगे। ये हमें बाद में ही करना है क्योंकि जो टक्स लेते हैं इसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है, तो इसके लिए स्लीव की विड्थ है उसको हम बाद में निकालते हैं।
यहाँ पर उसके बाद में साइड में जो हिस्सा है उसके ऊपर एक सिलाई लेंगे, जो हमने टक्स लिए हैं इसके ऊपर, क्योंकि ये सिलाई लेने के बाद टक्स की जो सिलाई है वो खुलेगी नहीं। मैंने यहाँ पर दोनों साइड में सिलाई ले ली है। अभी एक लेना है पेपर कैनवास की स्ट्रिप, इस तरह से जो टक्स है हमारे उसके ऊपर हमने वन एंड हाफ इंच एक्स्ट्रा ली है इस स्ट्रिप को और इसे हमें फैब्रिक पे पेस्ट करना है। ये स्ट्रिप हमारी लगभग 1.75 इंच की है और इसे सेंटराइज करेंगे इस तरह और सेंटर के हिस्से में मार्क करेंगे। सेंटर में, सेंटर के हिस्से में मार्क इस तरह से करना है कि ऊपर की साइड में लगभग 0.75 इंच हिस्सा हम खाली छोड़ेंगे, बाकी हिस्सा मार्क करना है सेंटर में। फिर स्ट्रिप के चारों ओर ये जो फैब्रिक है उसे फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लेनी है। यहाँ पर ये सिलाई होने के बाद इसे स्लीव के सेंटर के हिस्से में प्लेस करना है। ये हमारा हिस्सा स्लीव का जो सेंटर का पार्ट है वो हम मार्क करेंगे। ये हमारा सेंटर का पार्ट है और यहाँ पर मार्क करने के बाद इस पट्टी को हम इससे प्लेस करेंगे। ऊपर जो 0.75 इंच हमने खाली छोड़ा है वो ऊपर की ओर रखना है और बराबर नीचे से मिलाते हुए सेंटर में इस तरह सेंटर की जो लाइन है उसके पास पास में सिलाई लेनी है एग्जैक्ट। बराबर सेंटराइज करना है और जो टक्स है उनका शेप ना बिगड़े, यानी कि वो नीचे की ओर मुड़े हुए हैं तो नीचे की ओर ही रहे। और यहाँ सुई अटका के दूसरी साइड में वापस लाएंगे और जो लाइन है हमने ड्रॉ की है उसके पास पास में सिलाई लेंगे। इस तरह से यहाँ पर ये स्ट्रिप अटैच की है और इसके बीच में से इसे कट करेंगे। सिलाई के ऊपर कटना है ये ध्यान रखना है। ऊपर वी शेप है तो उसके ऊपर सही से कट देना है और फिर स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में टर्न रॉन्ग साइड में टर्न करने के बाद एक और स्ट्रिप लेंगे। इसको यहाँ से फोल्ड करके ये जो नीचे का बॉक्स है वो हम खाली छोड़ेंगे, उसके ऊपर के बॉक्स में इस तरह से इसे प्लेस करना है और इसके ऊपर सिलाई लेंगे। नीचे जो हमारा टक्स का बॉक्स है उसे छोड़ देंगे। इस तरह से यहाँ पर इसको प्लेस करके इसके ऊपर सिलाई लेनी है। यहाँ पर वापस सिंगल फुट यूज़ करना है, जिपर फुट।
और दूसरी साइड में आके यहाँ हमारे पोटली बटन हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। तीन तीन पोटली बटन्स अटैच करने हैं और उनके बीच में थोड़ा सा गैप रखेंगे। इस तरह से पोटली बटन्स हमारे अटैच हो गए हैं। नीचे का हिस्सा वो हमें ऐसे ही रखना है, ये कट की तरह रहेगा हमारा। और इसकी लंबाई यहाँ पर लगभग टू एंड हाफ इंच की है। ये कट की तरह हमारी स्लीव में रहेगा, स्लीव की सेंटर की पार्ट में। और टोटल स्लीव की लंबाई हमारी रह गई है पंद्रह इंच की। हमने ली थी साढ़ा इक्कीस इंच की, यानी कि twenty one and half inch की ली थी और अभी फिफ्टीन इंच की रह गई है। उसके बाद में यहाँ पर हमारे पोटली बटन्स का जो मार्जिन है वो हमें रॉन्ग साइड में जाके इसे ट्रिम करना है ताकि ये ज़्यादा उभरा उभरा हुआ ना रहे, फिनिशिंग फिनिशिंग के साथ में रहे। और अभी यहाँ पर हमारा जो पीछे स्ट्रिप है, यहाँ तुरपाई लेके इसे फिनिश करना है। ऊपर एक्स्ट्रा जो पट्टी है उसे कट करेंगे। और यहाँ जो पोटली बटन्स है उनके बीच में जो गैप है वो वहाँ पर हम ये गोल्डन कलर की मोती जो बीड्स है उन्हें अटैच करेंगे, जिससे इनका लुक और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। इस तरह से ये हमारी बहुत ही खूबसूरत सी Design बन के रेडी है। ये स्लीव आप जब पहनेंगे तब इसका लुक बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा, क्योंकि ये आधी स्लीव प्लेन है पर आधी नीचे से पूरी भरी हुई है और वैरायटी भी इसमें काफ़ी ज़्यादा है। इसका लुक बहुत अच्छा आएगा और आप ये Design पैंट की मोहरी में भी बना सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए आगे और वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching. Bye bye.